आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम OES Mobile APP के बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या फीचर्स दिए गए हैं एंड हम इसे कैसे यूज कर सकते हैं। अगर हम OES Mobile APP की बात करें तो जितने भी लोग डाउनलोड करके यूज कर रहे हैं उनको अच्छे से समझ में आ गया होगा, या फिर जो लोग डाउनलोड करके यूज़ करेंगे उनको भी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि OES Mobile APP कितना ज़बरदस्त है। यूज करने में कोई भी पर्सन आसानी से यूज कर सकता है, यूज़र फ्रेंडली है, यूज़ करने में कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है, सारे फीचर्स अच्छे से काम कर रहे हैं फ्रेंड्स। अगर हम कलर की बात करें, कलर, थीम, डिज़ाइन, लुक सब कुछ काफ़ी ज़बरदस्त है। तो OES Mobile APP को कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे। इकोसिस्टम को लॉगिन करके इकोसिस्टम के डैशबोर्ड के थ्रू हम प्ले स्टोर पर जाकर OES Mobile APP को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप सभी जानते हैं, उम्मीद करता हूं कि आपने डाउनलोड कर लिया होगा। डाउनलोड करने के बाद आपके मोबाइल स्क्रीन पर OES का आइकन या फिर लोगो दिख जाता है। ओपन करने के लिए यानी कि लॉगिन करने के लिए आपको उस आइकन पे क्लिक करना होता है। क्लिक करते ही एक पेज आपके सामने आएगा, वहां पर दो ऑप्शन होगा, लॉगिन या फिर रजिस्टर। अगर आप इकोसिस्टम रजिस्टर्ड यूजर हैं तो आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही लॉगिन का पेज आएगा, वहां पर अपना user name and password enter करके लॉगिन पर क्लिक कर दीजिए। आपका डैशबोर्ड यानी कि OES Mobile APP का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। ओपन होते ही सबसे पहले आपके सामने OES का होम पेज आपके सामने ओपन होगा। नीचे आप ध्यान से देखिएगा, पांच आइकन यानी कि पांच टैब आपको दिखाई देंगे। सबसे पहला टैब आपका होगा मार्केट प्लेस का, दूसरा होगा माई वॉलेट का, तीसरा होगा होम पेज का, चौथा होगा सब्सक्रिप्शन का एंड पांचवा होगा ऐप्स का। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं होम पेज के बारे में, क्योंकि सबसे पहले यही आपके सामने ओपन होता है। तो होम पेज पर सबसे ऊपर आपको वॉलेट का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आप वॉलेट पे क्लिक करेंगे तो आपके वॉलेट में जितने भी बैलेंस होंगे, यानी कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन से आपको कुछ कमीशन रिसीव हुए हैं तो वो वहां पर ओ कॉइन के रूप में दिखेगा। अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन से आपको कमीशन रिसीव नहीं हुआ है तो वहां पर आपको जीरो ही दिखाई देगा। दूसरे ऑप्शन है रेवेन्यू। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके ऑर्गेनाइजेशन से जो टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो वहां पर आपको दिखेगा। वहां पर एक एरो भी होगा, अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो वहां पर आप ईयर या फिर मंथ, किसी पर्टिकुलर ईयर या फिर मंथ को सिलेक्ट करके भी टोटल रेवेन्यू को आप देख सकते हैं। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको मिल जाएगा रेफरल का। अगर आप रेफरल पे क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको रेफरल कोड दिखाई देगा, उसे कॉपी करने का ऑप्शन भी होगा। चौथा वहां पे ऑप्शन आपको दिखेगा वीडियोस का। अगर आप वीडियोस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वॉच ऑल वीडियोस का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक करके आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं, यानी कि प्रमोशनल वीडियो को आप देख सकते हैं। इसके बाद होम पेज पर ही यूजर्स की रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखेगा टोटल यूजर्स का। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी टोटल यूजर्स होंगे वो नंबर आपको वहां पर दिखाई देगा एंड वहीं पर एक एरो का सिंबल होगा। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो यूजर की पूरी लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। आप वहां पर वन बाय वन सभी का डिटेल चेक कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई देगा ट्रैफिक यूजर्स का। आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर वो नंबर शो करेगा अगर हमें ट्रैफिक जनरेट होता है, यानी कि अगर हमारे ऑर्गेनाइजेशन में ट्रैफिक एलोकेट किया जाता है तो वो नंबर यहाँ पर दिखेगा, वो डिटेल यहाँ पर दिखेगा। लेकिन हम सब ये भी जानते हैं कि अभी हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी ट्रैफिक एलोकेट नहीं किया गया है तो अभी यहाँ पर जीरो ही दिखाई देगा। तीसरा ऑप्शन दिया गया एफिलिएट यूजर्स का, यानी कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी यूजर्स हैं उनमें से जो लोग एनडीए साइन कर लिए होंगे, जो लोग एफिलिएट बन गए होंगे, वो नंबर, वो डिटेल यहाँ पर दिखेगा, वो सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद नीचे की अगर हम बात करें तो सबसे नीचे आप देखिएगा टॉप यूजर्स की लिस्ट आपको दिखाई देगी। अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में यूजर हैं, अगर उन्होंने ओकन को परचेज कर लिया है तो टॉप यूजर यानी कि जिन्होंने सबसे पहले परचेज किया है ओकन आपके ऑर्गेनाइजेशन में, वो नंबर, वो डिटेल यानी कि वो नेम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद नीचे अपकमिंग प्रोडक्ट की लिस्ट आपको दिखाई देगी, उसको भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम दूसरे टैब यानी कि माय सब्सक्रिप्शन को समझ लेते हैं। ये टैब आपको होम टैब के जस्ट बगल में मिल जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओपन होते ही सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखेगा ऑल का। अगर आप ऑल पे क्लिक करते हैं तो जितने भी प्रोडक्ट को आपने सब्सक्राइब किया होगा वो प्रोडक्ट की लिस्ट, पूरा डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आपने इस समय ओकन को परचेज किया है तो ओकन का डिटेल आपको दिखाई देगा। अगर आपने परचेज नहीं किया तो आपको दिखाई नहीं देगा। दूसरा ऑप्शन है पे आउट का। पे आउट यानी कि जिस प्रोडक्ट को आपने सब्सक्राइब किया है तो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के थ्रू अगर आपको रेवेन्यू जनरेट हुआ है, कमीशन जनरेट हुआ है तो वो यहाँ पर पे आउट के रूप में दिखेगा। यानी कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में यूजर हैं, अगर आपने ओकन परचेज कर लिया है और उन्होंने भी अगर ओकन को परचेज किया तो आप सभी जानते हैं कि आपको सेल्स जनरेट हुआ, सेल्स जनरेट हुआ मीन्स आपको कमीशन जनरेट हुआ, तो यहाँ पर उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के थ्रू जो भी रेवेन्यू जनरेट होगा वो यहाँ पर पे आउट के रूप में दिखेगा। तीसरा ऑप्शन है क्रेडिट, यानी कि अगर आपको onpassive की तरफ से कुछ क्रेडिट जनरेट होंगे तो वो भी यहाँ पर दिखेगा। इस समय जनरेट नहीं हुआ तो इस समय आपको नहीं दिखेगा। अगर हम प्रोडक्ट की बात करें तो जो भी प्रोडक्ट आप सब्सक्राइब करेंगे उसका डिटेल यहाँ पर दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने ओ कनेक्ट परचेज किया है तो ओ कनेक्ट का नेम यहाँ पर दिखेगा। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो उसका पूरा डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा, यानी कि आपने कब परचेज किया है, उसका सब्सक्रिप्शन कब एंड होने वाला है, आपने कितना पे किया था, ये मंथली है, क्वार्टरली है, ईयरली है, जो भी होगा पूरा डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप माय सब्सक्रिप्शन को भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम तीसरे टैब ऐप्स के बारे में समझने वाले हैं। ऐप्स कहाँ पर मिलेगा आपको? सब्सक्रिप्शन के जस्ट बगल में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप माई ऐप्स पे क्लिक करते हैं तो उसका पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर आपको O connect, O mail, O net, O team का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि माई ऐप्स का फीचर क्यों दिया गया है। माई ऐप्स का फीचर इसलिए दिया गया है ताकि जब भी onpassive के किसी प्रोडक्ट का मोबाइल ऐप उपलब्ध हो तो इसे डाउनलोड करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया जा सके। इसके बाद हम फोर्थ फीचर मार्केट प्लेस को समझ लेते हैं। ये फीचर आपको सबसे नीचे लेफ्ट साइड में मिल जाएगा। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर आप सभी जानते हैं मार्केट प्लेस कि अगर onpassive का कोई प्रोडक्ट का ट्रायल या फिर सब्सक्रिप्शन उपलब्ध है तो यहाँ पर उसका डिटेल मिल जाएगा। यहाँ पर ट्रायल को स्टार्ट कर सकते हैं या फिर सब्सक्रिप्शन यानी कि उसको हम सब्सक्राइब कर सकते हैं। कैसे सब्सक्राइब करना है, कैसे ट्रायल को स्टार्ट करना है, इसके बारे में आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से जानते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद उसी के जस्ट बगल में दूसरा फीचर दिया गया है माई वॉलेट का। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो माई वॉलेट का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा फ्रेंड्स। ओपन होते ही सबसे पहले आपको वॉलेट बैलेंस दिखाई देगा, जैसे आपके होम पेज पर दिखाई देता है वैसे यहाँ पर भी दिखाई देगा। इसके बाद फंड वॉलेट दिखाई देगा। अगर आपने कुछ फंड ऐड किया हुआ अपने वॉलेट में तो वो भी वहां पर शो करेगा, या फिर अगर आपको ऐड करना है तो वहां पर आपको प्लस का आइकन दिख जाएगा। जैसे आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो पेमेंट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर सभी ऑप्शंस उपलब्ध रहेंगे, पेमेंट ऑप्शन भी उपलब्ध रहेगा जिसके थ्रू आप फंड को ऐड कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको दिख जाएगा रेवेन्यू वॉलेट। रेवेन्यू वॉलेट में यानी कि आपका टोटल रेवेन्यू दिखाई देगा जो आपके होम पेज पर दिखाई देता है। इसके बाद रेवेन्यू वॉलेट में ही credit, pay out and withdraw का ऑप्शन रहता है। क्रेडिट यानी कि अगर आपको onpassive की तरफ से कुछ क्रेडिट जनरेट होंगे तो वो क्रेडिट्स वहां पर दिखेंगे। दूसरा है पे आउट। पे आउट यानी कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में यूजर हैं, अगर उन्होंने ओकन को परचेज किया है, सेल जनरेट हुआ है, तो वहां से जो भी आपको रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो पे आउट के रूप में यहाँ पर देखेगा। और पे आउट के जस्ट बगल में विड्रॉ का ऑप्शन मिल जाएगा। विड्रॉ यानी कि पे आउट के रूप में जो भी कमीशन आपको दिख रहा है, अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके विड्रॉ की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। विड्रॉ करने के लिए जो भी आगे का प्रोसेस आता है उसको कंप्लीट करके आप विड्रॉ की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। रेवेन्यू वॉलेट के जस्ट नीचे ही आपको वॉलेट ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। वहां पर आप सभी ट्रांजैक्शन के डिटेल को देख सकते हैं। वॉलेट ट्रांजैक्शन के जस्ट नीचे आपको विड्रॉ ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। वहां पर अगर आपने विड्रॉ की रिक्वेस्ट की है तो उसका डिटेल आप यहां पर देख सकते हैं। तो चलिए अब हम प्रोफाइल को समझ लेते हैं। ये फीचर आपको सबसे ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में दिख जाएगा। अगर आपने प्रोफाइल फोटो अपलोड किया होगा तो प्रोफाइल फोटो भी आपको वहां पर दिखेगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको एडिट का ऑप्शन दिखेगा और वहां पर अगर आप एक फाउंडिंग मेंबर है तो वहां पर ओ फाउंडर का लोगो यानी कि आइकन भी दिखाई देगा, उसको आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। प्रोफाइल फोटो आपका दिखेगा। उसके जस्ट नीचे आपको एडिट आईडी नेम का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके अगर आप आईडी नेम को एडिट करना चाहते हैं तो आप एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारा प्रोफाइल नेम वगैरह ओके है तो हमें यहाँ पर एडिट करने की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरा ऑप्शन आपको दिखेगा रेफर एंड अर्न। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको रेफरल कोड दिखेगा आपका एंड वहां पर उसे शेयर करने का एंड कॉपी करने का ऑप्शन भी दिखेगा जो आपके होम पेज पर भी दिखता है। ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। इसके बाद दूसरा वहां पर आपका एफिलिएट लिंक दिखेगा, उसे भी आप कॉपी कर सकते हैं। अगर आप किसी के व्हाट्सएप पर शेयर करना चाहते हैं अपना एफिलिएट लिंक तो वहां पर शेयर करने का ऑप्शन भी है, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप किसी के व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं। उसके बाद सबसे नीचे तीसरा ऑप्शन आपको दिखाई देगा सेंड इनवाइटी का। जी हाँ फ्रेंड्स, सेंड इनवाइटी ये वही फीचर है जो आप ब्राउज़र पर अपने इकोसिस्टम को लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर सेंड इनवाइटी का ऑप्शन होता है सबसे ऊपर, वहाँ से आप इनविटेशन टेम्पलेट या फिर वीडियो टेम्पलेट किसी को भेज सकते हैं, मतलब किसी को इनवाइट कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो इस फीचर का आप यूज़ यहाँ भी कर सकते हैं। सेम प्रोसेस है जो आप इकोसिस्टम के थ्रू यानी कि ब्राउज़र पर लॉगिन करके करते थे, तो ये फीचर आपको यहाँ भी दिया गया है। आप इन्विटेशन टेम्पलेट या फिर वीडियो टेम्पलेट के थ्रू किसी को भी इन्वाइट कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद आपको तीसरा ऑप्शन दिखेगा OES गाइड का। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक वीडियो ओपन हो जाएगा OES की रिगार्डिंग, उसको आप देख सकते हैं। एंड उसी के जस्ट नीचे आपको OES गाइड का पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन दिख जाएगा। डाउनलोड पर क्लिक करके OES गाइड को डाउनलोड कर सकते हैं, यानी कि पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ को डाउनलोड करके फ्रेंड्स आप पूरा चेक कीजिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा, उसको पढ़ के समझ के आप बहुत ही अच्छे से OES को यानी कि OES ऐप को अच्छे से यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्रोफाइल डिटेल्स को एडिट करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर उसी पेज पर एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा। एडिट पर आपको क्लिक करना, क्लिक करते ही पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर आप प्रोफाइल फोटो को भी एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोफाइल नेम को आप एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कंट्री एडिट करना है या फिर मोबाइल नंबर एडिट करना है तो उसको भी आप एडिट करके सेव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद अगर हम अदर डिटेल्स की बात करें तो आप नीचे देखिएगा फ्रेंड्स, यानी कि उसी पेज पर नीचे देखिएगा एफ ए क्यूज़, यूजर मैनुअल्स, ये सारे ऑप्शन आपको वहाँ पर नजर आते हैं। एफ ए क्यूज़ यानी कि अगर आप एफ ए क्यूज़ पर क्लिक करते हैं तो एफ ए क्यूज़ का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आपको सभी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग एफ ए क्यूज़ मिल जाएगा, जैसे कि ओ कैंट हो गया, ओ मेल, ओ नेट, ओ ट्रिम, इन सभी के रिगार्डिंग एफ ए क्यूज़ आपको मिल जाएगा। जैसे आप ब्राउजर पर लॉगिन करके पहले पढ़ते थे उसी प्रकार से आप यहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। इसी प्रकार से यूजर मैनुअल को भी आप चेक कर सकते हैं, सेम प्रोसेस है। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स को आप चेक कर सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि आपने इकोसिस्टम में एनडीए साइन किया हुआ है तो वो डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसको डाउनलोड करने का ऑप्शन भी होगा, सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करके एनडीए को डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद ऐप सेटिंग का आपको ऑप्शन दिखेगा। ऐप सेट अगर पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पासवर्ड पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। जैसे आप चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो पेज आपके सामने ओपन होगा। वहां पर सबसे पहले अपना ओल्ड पासवर्ड, इसके बाद new password, confirm password enter कीजिए एंड चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर दीजिए, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। इसके बाद दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख जाएगा माई डाउनलोड्स का। माई डाउनलोड्स यानी कि अगर आप कोई पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो वो सारे पीडीएफ आपको माई डाउनलोड्स में दिखेंगे, उसको आप ओपन करके पढ़ भी सकते हैं एंड वहां पर डिलीट करने का ऑप्शन रहता है, आप उसको डिलीट भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद आपको नीचे दो ऑप्शन और दिख जाएंगे। पहला है टर्म्स ऑफ सर्विस, यानी कि इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरा पेज ओपन हो जाएगा। वहां पर सभी प्रोडक्ट को यूज करने के रिगार्डिंग जो टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं वो वहां पर दिया गया है, उसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं हर एक प्रोडक्ट के रिगार्डिंग। इसके बाद लास्ट ऑप्शन है प्राइवेसी पॉलिसी का। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो सभी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड पॉलिसी दिख जाएगा, उसको भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करते हैं आप प्रोफाइल पेज से बाहर आ जाइए, होम पेज पर आ जाइए। ओईएस ऐप के होम पेज पर सबसे ऊपर आपको प्रोफाइल आइकन के जस्ट बगल में आपको नोटिफिकेशन यानी कि बेल आइकन दिख जाएगा, उस पर आप क्लिक कीजिए, उसे हम नोटिफिकेशन बोलते हैं। तो उस पर क्लिक करते ही नोटिफिकेशन का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसमें क्या होता है कि अगर कोई पर्सन आपको मेल करता है या फिर अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में कोई सेल जनरेट होता है तो इन सभी का नोटिफिकेशन वहाँ पर आता रहता है, जिस पर क्लिक करके आप उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। वहाँ पर ऑल का ऑप्शन रहता है, ऑल यानी कि जितने भी नोटिफिकेशन होंगे वो आपको वहाँ पर दिखेंगे। रीड, रीड यानी कि जितने भी नोटिफिकेशंस को आपने पढ़ लिया है, रीड कर लिया है, वो आपको वहाँ पर दिखेगा। अनरीड में आपको वो नोटिफिकेशंस दिखेंगे जिनको आपने रीड नहीं किया। डेट में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आप पर्टिकुलर डेट को सिलेक्ट करके भी नोटिफिकेशंस को चेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद हम लास्ट इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करने वाले हैं। आपको होम पेज पर वापस आ जाना है ओईएस ऐप के। वहाँ पर आप देखिएगा फ्रेंड्स, सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में थ्री लाइन आपको दिखाई देगा। थ्री लाइन पर अगर आप क्लिक करेंगे तो उसे हम बोलते हैं मेनू बार। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो सारे ऑप्शन, सारे फीचर आपके सामने आ जाएंगे। उसके बारे में हम समझ लेते हैं फ्रेंड्स। सबसे ऊपर आपको आपका प्रोफाइल फोटो दिख जाएगा, आपका प्रोफाइल नेम दिख जाएगा एंड आपका ओएस आईडी दिख जाएगा, जिसको आप चेक कर सकते हैं। उसके नीचे आपको माई यूजर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी यूजर हैं पूरी लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। जिस प्रकार से होम पेज के जरिए आप एक्सेस कर सकते हैं उसी प्रकार से आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद माई फेवरेट का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं सो अगर आपने किसी प्रोडक्ट को या फिर किसी यूजर को फेवरेट में सिलेक्ट किया हुआ है तो वो भी यहाँ पर दिख जाएगा, प्रोडक्ट का भी दिख जाएगा एंड उस पर्टिकुलर यूजर का भी दिख जाएगा। इसके बाद आपको माई ऑर्डर्स का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। माई ऑर्डर्स में क्या होता है कि अगर आप कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पर रहता है। अगर आप क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे तो यहाँ पर अगर आपने वो करंट परचेज किया हुआ है तो वो करंट प्रोडक्ट का नेम यहाँ पर दिखाई देगा और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो उसका पूरा डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ पर डाउनलोड इनवॉइस का भी ऑप्शन रहेगा, क्लिक करके आप इनवॉइस को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको माई लिंक्स का फीचर दिख जाएगा। माई लिंक्स आप सभी जानते हैं। माई लिंक्स में आपके थ्री टाइप्स के लिंक होते हैं। पहला है onpassive लिंक, दूसरा है प्रमोशनल वीडियो लिंक एंड तीसरा है एफिलिएट लिंक, जिसको आप कॉपी भी कर सकते हैं एंड डायरेक्टली वहां से शेयर भी कर सकते हैं। इसके बाद माई कॉन्टैक्ट्स का फीचर आपको दिख जाएगा। माई कॉन्टैक्ट्स आप सभी जानते हैं कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जितने यूजर हैं उनका पूरा डिटेल यानी कि माई कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पर सेव रहता है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद है माई इनवाइटीज। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अगर आपने किसी को इन्विटेशन टेम्पलेट सेंड किया है या फिर वीडियो टेम्पलेट सेंड किया है, इन्वाइट किया है, तो वो पूरा डिटेल यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आपने नहीं किया तो यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देगा। इसके बाद है टिकट स्टेटस, यानी कि अगर आप चैटबॉट के जरिए टिकट रेस करते हैं तो उसका पूरा डिटेल यहाँ पर रहता है, कितना पेंडिंग है, कितना क्लोज हो चुका, पूरा स्टेटस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसके बाद है माई कैलेंडर। माई कैलेंडर आप सभी जानते हैं कि आपको दिखाई देगा। अगर आप कोई इवेंट वगैरह क्रिएट करते हैं तो उसका भी डिटेल यहाँ पे माई कैलेंडर में रहता है। इसके बाद यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फीचर दिया गया है न्यू अपडेट्स का। न्यू अपडेट्स आप सभी जानते हैं कि अगर हम ब्राउजर के थ्रू इकोसिस्टम को लॉगिन करते हैं, ओपन करते हैं, तो इकोसिस्टम के डैशबोर्ड पर सबसे ऊपर ही अपडेट का सेक्शन हमें दिखाई देता है, जहां पर हम अपडेट को पढ़ पाते हैं, समझ पाते हैं। लेकिन अगर आप OES Mobile APP को लॉगिन करेंगे, ओपन करेंगे, अगर आप यहाँ पे अपडेट को देखना चाहेंगे तो आपको सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में जो आपका थ्री लाइन दिखेगा उस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आपको न्यू अपडेट्स का फीचर दिख जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना। क्लिक करते ही जो भी नए अपडेट रहेंगे वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके पूरा अपडेट यहाँ पर पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद नीचे आपको चैट बोर्ड का आइकन दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके आप चैट बोर्ड को भी यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करना है इसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है, उम्मीद करता हूं कि आपने वो वीडियो ज़रूर देखा होगा। इसके अलावा वहाँ पे डार्क एंड लाइट यानी कि चैट बोर्ड के जस्ट बगल में एक आइकन आपको और दिख जाएगा, उस आइकन में आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पहला है डार्क, दूसरा है लाइट। यानी कि आपके OES Mobile APP का जो थीम है, जो पेज है, उसको आप डार्क में भी कर सकते हैं या फिर लाइट में कर सकते हैं। अगर आप क्लिक करेंगे तो OES का पेज डार्क में हो जाएगा एंड अगर आप दोबारा क्लिक करेंगे तो अगेन लाइट में हो जाएगा। इस प्रकार से आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट इंपॉर्टेंट फीचर है लॉग आउट का, यानी कि अगर आपने OES ऐप को लॉगिन किया हुआ है और अगर आप लॉग आउट करना चाहते हैं तो वहां पर आपको लॉग आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। लॉग आउट पे क्लिक करके अपने OES Mobile APP को लॉग आउट कर सकते हैं। एंड दोबारा जब आपको लॉगिन करना होगा तो आपको अगेन लॉगिन पे क्लिक करके अपना user name and password enter करके आप दोबारा से लॉगिन करके यूज कर सकते हो। तो ये सारे फीचर हैं friend. And OES Mobile APP में जितने भी फीचर्स उपलब्ध हैं इनमें से मैक्सिमम फीचर्स के रिगार्डिंग मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा, मिस किया है, तो आप मेरे चैनल को विजिट करके मैक्सिमम फीचर्स की रिगार्डिंग वीडियो को देख सकते हैं, कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं। मैंने हर एक फीचर को कंप्लीट एक्सप्लेन किया हुआ है तो आपको ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि OES Mobile APP के सभी फीचर, सभी ऑप्शन आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इसे आपको यूज़ करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। सो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी सो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा एंड अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।